घुटने दर्द, साइनोवियल फ्लूइड की कमी, ऑस्टियोआर्थराइटिस, अगर किसी भी तरह का घुटने के रोग से परेशान हैं या लंबे समय से दर्दों की दवाई खा रहे हैं या डॉक्टर ने ट्रांसप्लांट बता दिया है, पंचकर्म में जानुबस्ती से बहुत सारे ऑपरेशन रुक चुके हैं, तो आयुर्वेद के पंचकर्म की सहायता लीजिए। नमस्कार दर्शकों, मैं आचार्य मनीष, जीना सीखो कार्यक्रम में एक बार फिर आपका स्वागत है। दर्शकों, आज का जो प्रोग्राम है ये हम किडनी के ऊपर करने वाले हैं। इसको मैं बोलूँगा किडनी स्पेशल प्रोग्राम, क्योंकि पिछले कुछ सालों से भारत में किडनी के पेशेंट बढ़ते जा रहे हैं। किडनी फेल तो ज़िंदगी फेल, इस तरह के हमें खबरें भी देखने को मिलती हैं, सुनने को मिलती हैं कि किडनी फेल हो गई तो आपकी ज़िंदगी फेल हो गई। और फिर हमें समझाया था कि आप डायलिसिस कराओ, आप ट्रांसप्लांट कराओ, लेकिन पिछले कुछ टाइम से हम लोगों ने जो काम किया है उसकी वजह से अपने आप ही भारत में हमारा जो हॉस्पिटल है जिसका नाम है HIMS, hospital and institute of integrated medical sciences, उसने एक अलग तरह की अपनी जगह बनाई है। पूरे भारत में किडनी के पेशेंट को एक विश्वास आया है कि अपने शरीर में ही ताकत है किडनी को रिजनरेट करने की, रिपेयर करने की। मैं आपको दिखा भी देता हूं, क्योंकि लोग बोलते हैं किडनी फेल हो गई तो जिंदगी फेल हो गई। किडनी के पेशेंट में होता क्या एक्चुअल में, जब तक किडनी 70% फेल नहीं होती हमें पता ही नहीं चलता। ध्यान से देख लीजिए, 70% किडनी डैमेज होने के बाद चलता है पता। तो यही प्रॉब्लम है। और बोलते हैं साइलेंट किलर है किडनी, मतलब किडनी को साइलेंट किलर बोलते हैं। मैं बोलना चाहूंगा जितने भी लोग दर्द निवारक गोलियां खाते हैं, दर्द निवारक दवाइयां खाते हैं, ये किडनी के लिए तो खराब करती है, प्लस गर्भवती के बच्चे पर भी असर पड़ता है। यानी कि अगर कोई लेडी प्रेग्नेंट है और पेन किलर खाए तो बच्चे की सेहत भी खराब होती है, रिसर्च हो चुकी है। और पेन किलर के जितने इंजेक्शन है या पेन किलर गोलियां हैं, वोवेरॉन है या ब्रूफन है, ये भी रिसर्च हो चुकी है कि पेन किलर जो वोवेरॉन का इंजेक्शन है ये भी बैन कर दिया गया इसलिए कि किडनी पर असर हो रहा था। लेकिन मैं आपको बड़े दुख के साथ बताना चाहूंगा, बाजार में आज भी बिक रहा है, तो ये प्रॉब्लम है। और किडनी में होता क्या है, एक होता है पुरुष, एक होता है महिला, ये सबको मालूम है। पुरुष की किडनी फेल हो जाए, महिलाएं दे देती हैं, मां दे देती है, बहन दे देती है, लेकिन अगर किसी महिला की किडनी फेल हो जाए तो बड़े दुख के साथ बोलना चाहूंगा, उनको पुरुष किडनी नहीं देते। इस वजह से भारत में किडनी की जो महिलाएं पेशेंट हैं वो ज्यादा मर रही हैं, क्योंकि उनको डोनर नहीं मिलता। लेकिन मैं क्या बोल रहा हूं कि डोनर मिल गया तो भी क्या गारंटी है वो किडनी काम करेगी, किडनी दोबारा फेल हो जाती है। इसीलिए आज हम जो चर्चा करेंगे, क्या वही किडनी रीग्रो कर सकती है, क्या वही किडनी काम कर सकती है? एक कॉलर है हमारे साथ। जी नमस्कार, सवाल पूछिए।
अ, नमस्ते सर।
हाँ जी बताइए।
सर मैं बिहार से बात कर रही हूँ, भागलपुर से।
हाँ जी बोलिए।
हाँ सर, मुझे ना कुछ प्रॉब्लम थी।
जी बताइए।
हाँ, जैसे कि मुझे मैंने टेस्ट करवाए थे दो तीन महीना पहले ना, तीन महीने पहले करवाए थे।
ठीक है।
तो उसमें मुझे डॉक्टर ने बोला अभी ब्लॉकेज है आपको हार्ट में ना।
ठीक है।
तो मैं थोड़ी घबरा गई थी।
तो आपने कुछ किया अभी तक कि कुछ भी नहीं किया?
सर मैंने इलाज किया बट मैं दवाई खा रही थी तो मुझे थोड़ा आराम था।
ठीक है।
दवाई जैसे मैं बंद करती थी फिर से मेरी वही सांस की दिक्कत, हार्ट बीट।
नहीं, दवाई कौन सी खा रहे हो आप? एलोपैथी खा रहे हो, आयुर्वेद खा रहे हो या होम्योपैथी खा रहे हो?
जी एलोपैथी, एलोपैथी खाया था मैंने।
तो आपको हमारे बारे में कैसे पता चला?
सर एक तो मैं ना आपका प्रोग्राम देखती थी टीवी पर ना, काफ़ी समय से देखती थी बट मैंने कभी कॉल नहीं किया था।
ठीक है, तो आप एक काम कीजिए, बिहार में भागलपुर में हमारी क्लिनिक है, ठीक है, वहां का स्क्रीन पे नंबर चल रहा है, वहां का एड्रेस और फोन नंबर ले लीजिए, वहां डॉक्टर प्रीतम बैठते हैं, उनसे जाके मिल लीजिए।
जी। हम्म। जी।
मिलने की आप उनसे मिल के प्रॉपर चेकअप करा के आपकी क्या बीमारी है, क्यों है, अगर तो हमें लगेगा ब्लॉकेज क्लिनिक पे ट्रीटमेंट से खुल जाएगी तो हम ट्रीटमेंट से खोल देंगे, नहीं तो हमारे ना पूरे भारत में कई हॉस्पिटल्स हैं, जैसे डेराबस्सी में है, मेरठ में है, मुंबई में है, लुधियाना, लखनऊ, कई शहरों में हॉस्पिटल्स हैं, गोवा, मुंबई, कई जगह हैं, तो वहां भर्ती होकर भी हम आपके हार्ट की ब्लॉकेज खोल सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो आप कांटेक्ट कर लीजिए। दर्शकों, मैं आपको बोलना चाहूंगा, ये 2019 में पीजीआई की एक रिपोर्ट आई थी कि रोज के 250 से ज़्यादा किडनी के पेशेंट आते हैं पीजीआई में, और महिलाओं की संख्या ज़्यादा, यानी कि महिलाओं की किडनियां ज़्यादा फेल हो रही हैं, ये प्रॉब्लम है। और मैं आपको फिर बोलना चाहूंगा, जैसे मैं आपको एक एग्जांपल दे रहा था अभी कि किडनी कोई भी देता है फेल हो सकती है, तो ध्यान से पढ़िए इस खबर को। किडनी फेल हो गई, पत्नी ने किडनी दी, वो भी फेल हो गई, तो ये प्रॉब्लम है। और उसके बाद किडनी ट्रांसप्लांट के बाद भी कोई सॉल्यूशन नहीं है, कोई गारंटी नहीं है मॉडर्न पैथी में या मॉडर्न विज्ञान में कि वो कोई गारंटी दे आपको किडनी ट्रांसप्लांट की। हाँ, मैं आपको गारंटी दे सकता हूं, अगर आप आयुर्वेद को, Naturopathy को अपनाते हो, ग्रेड सिस्टम को अपनाते हो, ग्रेड सिस्टम मतलब gravitational resistant and diet system को अपनाते हो, उसमें hot water immersion, head down tilt therapy करते हो, पंचकर्मा करते हो, डाइट का सहारा लेते हो, तो वही किडनी काम कर सकती है। और मैं आपको अब सबूत दिखाने जा रहा हूं कि वही किडनी काम कैसे करती है। ये देखिए, ये स्टैनफोर्ड का रिसर्च पेपर मेरे हाथ में है, Stanford adult kidney constantly grow remodel themselves. ये स्टडी हो चुकी है कि किडनी अपने आप को रीग्रो कर सकती है, लेकिन हम लोग क्या गलती करते हैं, हम लोग काम ही नहीं करते, उस पर बात ही नहीं करते और हम विश्वास ही नहीं करते। जी नमस्कार, एक और कॉलर है हमारे साथ, जी बताइए।
सर मेरा नाम करण है, मैं रेवाड़ी से बोल रहा हूँ और हमारे एक रिलेटिव है पवन जी गुड़गांव से, उन्होंने आपके हिम्स हॉस्पिटल डेराबस्सी से किडनी का इलाज लिया था और अब वो काफी मतलब इम्प्रूव है, उनको 25 दिन के आसपास हो गया है, उनका कोई डायलिसिस नहीं हुआ है सर।
ठीक है, ओके,
और उन्होंने ही, हाँ जी सर, और उन्होंने ही मेरे को आपका रेफरेंस दिया था।
वेरी गुड।
मेरे को कमर में और घुटनों में दर्द रहता है सर।
आप कौन से शहर से बोल रहे हो?
तो आप, सर मैं रेवाड़ी से बोल रहा हूँ सर, करण नाम है मेरा सर।
तो सर रेवाड़ी में ना हमारी क्लिनिक है, हमारी शुद्धि ayurveda के नाम से पूरे भारत में 120 क्लिनिक्स हैं, ठीक है। तो रेवाड़ी के डॉक्टर का नाम और नंबर ले लीजिए, एड्रेस ले लीजिए, स्क्रीन पे चल रहा है। और जब आपके रिश्तेदार की किडनी फेल आपने खुद बोला ठीक हो सकती है, तो घुटने और कमर तो कोई हमारे लिए मैटर नहीं करते, बड़ी जल्दी ठीक हो जाएँगे, बड़ी आसानी से आप ठीक हो जाओगे। और थैंक यू वेरी मच। मैं आपको और दिखाना चाहूंगा, इजराइल और यूएस का एक रिसर्च पेपर दिखा रहा हूं। ये कह रहे हैं, प्रूव कर दिया इन्होंने, kidney are capable of regeneration, यानी कि किडनी अपने आप को रीजनरेट कर सकती है। और यही हम पूरे भारत के शुद्धि क्लिनिक्स जो 120 से अधिक हैं और पूरे भारत में जो हमारे 14 हिम्स के सेंटर हैं, हिम्स मतलब hospital and institute of integrated medical sciences, उसमें ये हम साबित कर रहे हैं और लोगों को सबूत के साथ दिखा रहे हैं कि वही किडनी काम कर सकती है, वही लीवर काम कर सकता है और वही हार्ट काम कर सकता है। एक और कॉलर है हमारे साथ। जी नमस्कार, सवाल पूछिए।
नमस्कार सर।
हाँ जी बताइए।
सर मैं मेरठ से कुलदीप बात कर रहा हूँ।
हाँ जी बोलो।
सर मुझे किडनी की प्रॉब्लम्स है, मैंने आपका ऐड देखा है, तो काफ़ी आपके हिम्स के हॉस्पिटल के बारे में भी मैंने सुना है सर।
ठीक है,
जी जी, तो मेरठ के आसपास अगर कोई ऐसी फैसिलिटी है तो आप मुझे बता दीजिए। मेरी जो एज है वो थर्टी फाइव है।
ओके। और आपकी, अ, वजन कितना है आपका
सर साठ किलो है वजन।
और ब्लड ग्रुप क्या आपका?
ओ पॉजिटिव।
और मेरठ से बोल रहे हो आप?
हाँ जी सर।
अच्छा, आपकी किडनी की प्रॉब्लम पहली बार कब पता चली आपको और उससे पहले क्या दिक्कत थी आपको?
जी ये लगभग दो साल पहले ये पता चली है।
नहीं तो क्या करवा रहे हो अभी? कोई आपका क्रिएटिनिन कितना हो गया है
तो अभी हमारा जो क्रिएटिनिन लेवल है सर जी वो चौदह है।
और डायलिसिस हुआ कि नहीं हुआ आज तक?
हाँ डायलिसिस हो रहा है, अभी हफ्ते में दो बार हो रहा है।
कितने टाइम से चल रहा है ये?
ये राउंड फिगर ये डेढ़ साल हो गए।
तो आपको लगता है डायलिसिस बंद हो सकता है, आपको भरोसा है या डायलिसिस लाइफ लॉन्ग चलता है?
जी बिल्कुल, आपका प्रोग्राम पे बहुत भरोसा है। जी बहुत भरोसा है, मैंने आपका प्रोग्राम देखा, बहुत अच्छा लगा, लोग ठीक भी हो रहे हैं।
आपने कोई यूट्यूब पे हमारी कोई वीडियो सर्च की है हिम्स के नाम से या किडनी रिवर्सिंग के नाम से या किडनी रीजनरेशन के नाम से? ये मेरी स्क्रीन पे जो पीछे फोटो चल रही है टब्स की चल रही है।
जी नहीं।
ये टब के अंदर बैठकर गर्म पानी की थेरेपी जिसको बोलते हैं हम हॉट वाटर इमर्शन, ये थेरेपी है।
जी। जी।
हेड डाउन टिल्ट थेरेपी है जिसको ग्रेड सिस्टम बोलते हैं।
जी।
पंचकर्मा, डाइट, लाइफस्टाइल, अर्थिंग, जमीन पे नंगे पांव घूमना, इन सब चीजों से हम किडनी को रिजनरेट करते हैं। और मेरठ में हमारी क्लिनिक है, क्लिनिक पे जाकर तो आपको वन टू वन डॉक्टर से बैठ के ट्रीटमेंट लेना पड़ेगा, नहीं तो मेरठ में पूरे भारत का आज तक का सबसे बड़ा हमारा किडनी का अस्पताल जो साढ़े तीन सौ बेड का है, बड़ी अच्छी फैसिलिटी साथ पच्चीस एकड़ में बना हुआ है, गंगा के किनारे है। ये मैं दिखाना चाहूंगा दर्शकों आपको, ये रिसर्च पेपर दिखा रहा हूं मैं आपको कि hot bath for the treatment of chronic renal failure. ये हॉट बाथ ट्रीटमेंट को क्रॉनिक रीनल फेलियर के लिए, जिसको हम सीकेडी बोलते हैं, उसके लिए बड़ा रामबाण काम करता है। और ayurveda में अवगाह स्वेद के नाम से चरक संहिता में चौदह बटा चवालीस चैप्टर है पूरा, जिसमें वर्णन है अवगाह स्वेद पूरा का पूरा कि कैसे किडनी रिजनरेट हो सकती है, कैसे किडनी रिपेयर हो सकती है। दर्शकों, मैं बोलना चाहूंगा आपको, देखो ये जो क्रॉनिक किडनी डिजीज है इसके लिए हरी सब्जियों को रामबाण बताया गया। तो किडनी को स्वस्थ रखने के लिए हमेशा हरी सब्जी ज़्यादा खाइए। डरिए मत कि मैं नारियल पानी पी लूंगा मेरा पोटेशियम बढ़ जाएगा, मैं पालक खा लूंगा मेरा ये बढ़ जाएगा, ये सब फालतू की बातें हैं। थोड़ा थोड़ा खाइए और अच्छी तरह चबा चबा के खाइए, कोई दिक्कत नहीं आएगी। हिम्स सेंटरों में चार सेंटर, छह सेंटर ऐसे हैं जहां भर्ती होने की भी सुविधा है। किडनी फेल वालों के लिए कम से कम बारह से पंद्रह दिन भर्ती होना पड़ता है हमारे हॉस्पिटल में। हम पूरा प्रोटोकॉल सिखाते हैं किडनी फेल वाले को भी, लीवर फेल वाले को भी, कैंसर वाले और थैलीसीमिया को भी। पूरा प्रोटोकॉल अगर फॉलो करते हो तो वही किडनी, वही लीवर आपकी बॉडी में काम करना शुरू कर देते हैं। और जितनी नॉर्मल बीमारियां हैं, शुगर, बीपी, जोड़ों का दर्द या कोई गैस बनना, फैटी लीवर, ये हमारे क्लिनिक्स में डॉक्टर के साथ वन टू वन बैठ के, डॉक्टरों के साथ मिलके आप अपना इलाज बड़ी आसानी से करा सकते हो। हम चार तरीके से काम करते हैं। नंबर एक, गंभीर बीमारी है, हम हॉस्पिटल में भर्ती करते हैं, यानी कि आईपीडी फैसिलिटी बोलते हैं। दूसरा, हम पेशेंट को डे केयर में भी भर्ती करते हैं। डे केयर मतलब आओ, दो चार घंटे इलाज कराओ, थेरेपीज लो, पंचकर्मा करो, ग्रेड सिस्टम हेल्प करो और ग्रेड सिस्टम यूज करो और घर जाओ। तीसरा, पेशेंट से वन टू वन क्लिनिक्स है हमारी, जहां डॉक्टर बैठ के बात करते हैं। चौथा है वर्चुअल ओपीडी, मतलब हमारी वीडियो कॉल पे भी डॉक्टर्स फोन पे बात करते हैं। और पांचवा, अगर इनमें से कोई तरीका आपको नहीं अपनाना तो घर बैठे भी आप अपनी बीमारी, अपनी प्रकृति और अपनी तकलीफ के हिसाब से घर बैठे भी आयुर्वेदिक दवाइयां, परहेज, डाइट चार्ट, हमारा पूरा एक पैकेज है, एक प्रोग्राम है, वो मंगवा सकते हो। तो दर्शकों, एक ब्रेक का इशारा मिल रहा है, ब्रेक के बाद आपसे फिर मिलते हैं। सुबह उठते ही खाली पेट गोली, फिर नाश्ते के बाद गोली, बीपी की गोली, शुगर की गोली, लंच के बाद गोली, डिनर के बाद गोली, बुखार की गोली, जोड़ों के दर्द की गोली, अरे कितनी गोलियां, सुबह से रात तक गोलियां गोलियां गोलियां। अगर गोलियां बीमारी को ठीक कर रही होती तो सारा भारत बीमार क्यों है, हॉस्पिटलों में भीड़ क्यों है? अभी भी वक्त है, संभल जाओ, रुको, एक बार सोचो, क्या गोलियां बीमारी को ठीक कर रही हैं? नहीं, बीमारी को सिर्फ दबा रही हैं और एक के बाद दूसरा साइड इफेक्ट आता जा रहा है। अगर आप भी सच में ठीक होना चाहते हो तो भारत की पैथी, भारत के ayurveda को अपनाओ, बीमारियों की जड़ पर काम करो, तभी आप, आपका पूरा परिवार, पूरा प्रदेश और पूरा देश स्वस्थ हो पाएगा। लेकिन तभी जब ayurveda को अपनाएगा। किसी को भी गरीब होने के लिए क्या चाहिए? सिर्फ एक बीमारी। जी, एक बीमारी, cancer, kidney fail, liver fail, leucoderma, psoriasis इंसान को गरीब बना देती है, लाचार बना देती है। अगर आप गंभीर बीमारियों से, उनके बड़े-बड़े बिलों से गरीब होने से बचना चाहते हो तो एक सलाह देता हूं आपको, हेल्थ इंश्योरेंस करवाएं। और एक खुशी की बात है, अब जितने भी नए हेल्थ इंश्योरेंस हैं वो ayurveda में यानी कि हमारे यहाँ भी चलते हैं। हेल्थ इंश्योरेंस करवाइए और हमारे यहाँ अपना इलाज फ्री पाइए।
मेरे को अभी तकरीबन एक महीना पहले सीकेडी की प्रॉब्लम का पता चला।
हम्म।
मैं इमीडिएट हॉस्पिटल की तरफ भागा तो डॉक्टर्स ने मुझे कहा कि आपको किडनी ट्रांसप्लांट करना पड़ेगा, ये करना पड़ेगा, वो करना पड़ेगा।
जी।
और बहुत अच्छा फील करता हूँ मैं। जो पैरों में स्वेलिंग थी वो ख़त्म हो गया।
जी, ठीक है।
जो मेरा वेट था, मेरा कम से कम चार पाँच किलो वेट कम हो गया।
हम्म। ओके।
और उसके बाद थोड़ा सा चलने फिरने में चुस्ती फुर्ती मुझे अब अपने आप में महसूस होती है। डॉक्टर आचार्य जी ने जो यहाँ सब पेशेंट्स के लिए किया है, मैं कहता हूँ एक भगवान का दर्जा है उनको।
जी।
उन्होंने बहुत अच्छा यहाँ सिस्टम दिया है, बहुत अच्छा मतलब लोगों की भलाई कर रहे हैं, मतलब मतलब लोगों को डॉक्टरों से बचा रहे हैं वो एक्चुअल में। नहीं तो अभी मैं हॉस्पिटल में होता तो शायद मेरा बाईपास सर्जरी भी कर देते, किडनी ट्रांसप्लांट भी कर देते, मेरे डायलिसिस भी कर देते। बहुत बहुत thanks है डॉक्टर आचार्य जी का।
वेस्ट बंगाल आसनसोल से हम लोग वहाँ सुने थे कि हिम्स में जाने से सब Naturopathy मिलेगी, मेडिसिन छूट जाएगी, वो बहुत आशा लेके आए थे यहाँ। यहाँ आए तब पहले दिन से ही मेरी मेडिसिन बंद हो गई।
जी।
जिस मोमेंट में यहाँ पहुँची तभी बंद हो गई। आके फिर मुझे यहाँ पर जो भी डाइट दी गई और जो भी हल मेडिसिन ayurveda मेडिसिन दी गई, उसके बेसिस पर फर्स्ट डे ऐसे लग रहा था पता नहीं क्या होगा, सेकेंड डे लगा, लेकिन आज मुझे लग रहा है मेरी अब शुगर नीचे जा रही है, शुगर लेवल्स नीचे जा रहे हैं। अब ये मुझ पर डिपेंड करता है मैं यहाँ से जाके यदि इस डाइट को मेंटेन कर सकूँ, करना ही है, यदि दवाई नहीं खानी है तो मुझे ये मेंटेन करना है, तो मैं बिल्कुल ठीक हो जाऊँगी।
करना है।
ये मुझे आज विश्वास हो रहा है। सारे दिन लगता था सोई रहूँ, कोई एनर्जी नहीं लग रही थी, वो अब यहाँ एक दिन भी नहीं लगी ऐसे। मैं डेली फाइव ओ क्लॉक उठ के यहाँ yoga से लेके रात तक पूरे सेशन सब कुछ अटेंड करके भी फुल एनर्जेटिक हूँ मैं।
तो हॉस्पिटल और स्टाफ के लिए कुछ बोलना चाहेंगे?
बहुत अच्छे हैं, बहुत फ्रेंडली हैं। कहीं भी कुछ भी प्रॉब्लम है दस बार पूछ रही हूँ मैं, दस बार तंग कर रही हूँ तो दस बार इन लोग आंसर देते हैं मुझे। ये सबसे अच्छा लगा, बहुत कोऑपरेटिव है।
किडनी रोग, लीवर रोग, कैंसर रोग, हार्ट संबंधी समस्या, शुगर, बीपी, जोड़ों का दर्द, आंखों की समस्याएं या इन जैसी किसी भी अन्य समस्या, अन्य बीमारी से परेशान हैं तो हिम्स हॉस्पिटल की सेवाओं का लाभ उठा सकते हैं।
हमारी हॉस्पिटल की शाखाएं पूरे भारत में फैली हैं। चंडीगढ़ में डेरा बस्सी, लखनऊ, दिल्ली एनसीआर, मेरठ, नवी मुंबई, गुरुग्राम, अमृतसर, जयपुर, जोधपुर, चंडीगढ़, लुधियाना, संगरूर, गोवा, अंबाला, सोनीपत, सीकर, झोटवाड़ा, उदयपुर, कोटा, अजमेर, कानपुर, दिल्ली में हमारे तेरह से अधिक डे केयर क्लिनिक व हॉस्पिटल हैं। हमारे यहाँ पर सभी प्रकार के हेल्थ इंश्योरेंस चलते हैं। पूरे भारत में 40 से अधिक अस्पताल और 100 से अधिक क्लिनिक हैं। अधिक जानकारी के लिए इस नंबर पर संपर्क करें।
दर्शकों, ब्रेक के बाद आपका स्वागत है।
आपको छोटी-छोटी चीजों से मैं इंफॉर्मेशन देता रहता हूं कि कैसे आप स्वस्थ रह सकते हैं, कैसे आप लंबा जीवन जी सकते हैं। और सबसे बड़ा हमारा मिशन है पूरे भारत को अपना डॉक्टर खुद बनाना, यानी कि हर व्यक्ति अपना डॉक्टर खुद बन जाए और हमारे देश का हजारों करोड़ रुपए बचे जो विदेशों में जा रहा है। एक कॉलर है हमारे साथ, उससे पहले मैं आपको दिखाना चाहूंगा, जो लोग भी मांस खाते हैं ध्यान से सुन लीजिए, मांस खाने की जगह अगर हरी सब्जियां खाएंगे तो उम्र ज्यादा लंबी होगी और स्वस्थ रहेंगे। ये रिसर्च हो चुकी है। तो कृपया करके संडे हो या मंडे कभी ना खाएं अंडे, और अंडों का सच और नॉनवेज का सच जान जाओगे तो वैसे भी नहीं खाओगे आप। जी नमस्कार, बताइए।
नमस्ते सर, मैं कंचन बोल रही थी सागर से।
हाँ जी बताइए, क्या हाल चाल है?
जी।
हाँ जी, कहाँ से बोल रहे हो और क्या तकलीफ है आपको?
मैं सागर एमपी से बोल रही हूँ। मैं मेरी एज फोर्टी टू है और मैं किडनी की पेशेंट हूँ।
ठीक है, तो किडनी में क्या दिक्कत आई आपको?
जी सर, और मैं हाँ, क्रिएटिन मेरा थ्री पॉइंट एट है।
क्रिएटिनिन कितना है आपका अभी? अभी तक आपका कितने टाइम से किडनी का आपको मालूम पता चल चुका है?
मैं सर सात आठ साल हो गए।
सात आठ साल पहले कितना था क्रिएटिनिन आपका?
वन पॉइंट फाइव से स्टार्ट हुआ था, एलोपैथी लेते लेते अभी
तो अभी तक 3.8 से ऊपर भी कभी गया आज तक? आज तक हाईएस्ट कहां तक गया आपका?
हाँ, फाइव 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 गया है।
आप हमारे हॉस्पिटल में आ सकते हो मिलने के लिए, चेकअप के लिए, हिम्स में, लखनऊ या डेराबस्सी या जोधपुर, जयपुर, जो भी आपके पास पड़ता हो, या अमृतसर, जो भी आपको पास पड़ता हो।
कहाँ पर सर? हाँ सर, वही मन बनाया था अभी पहले। जी।
तो आपको हमारे हॉस्पिटल के बारे में मालूम है हम क्या करते हैं?
जी हाँ। जी सर।
हम अपने हॉस्पिटल में एक टब के बारे में बताते हैं कि टब घर पे लगा लो।
जी जी जी।
आपने लगाया है?
टब नहीं लगाया है, लेकिन हेड डाउन टिल्ट वाला करते हैं।
हाँ, तो टब भी लगा लो आप घर पे, क्योंकि क्रिएटिनिन 3.8 और 5 होना अच्छी बात नहीं है, क्योंकि किडनी आपकी लगभग मेरे हिसाब से सबसे पहले तो आपको एक डीटीपीए स्कैन करवाना चाहिए, रीनोग्राम, किडनी रीनोग्राम, किडनी कितने परसेंट काम कर रही है,
जी।
और उस रिपोर्ट को हम 3 महीने बाद दोबारा करवाएंगे। ये मेरे फोटो के पीछे टब की फोटो भी आई है, ठीक है।
जी।
तो ये टब घर पे लगा लो, 40 डिग्री टेम्परेचर मेंटेन करना है और रोज आधा घंटा से 1 घंटा, पौना घंटा, डेढ़ घंटा, सवा घंटा, जितना बैठ सको 2 घंटे तक बैठना है, तो वही किडनी रिजनरेट होगी आपकी। लेकिन आपको पता कैसे चलेगा?
सर लेकिन सब डाइट फॉलो कर रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं।
क्रिएटिनिन से नहीं पता चलेगा, आपको डीटीपीए स्कैन से पता चलेगा।
हम्म। D T P S.
DTPA,
P A, ठीक है, D T P A, ठीक।
A, A for apple, DTPA scan करवा लो, आपके शहर के आसपास कोई भी सेंटर होगा, और वहां से स्कैन करा के अपनी रिपोर्ट बताओ कि मेरी किडनी इतने परसेंट काम कर रही है।
okay. जी।
फिर 3 महीने बाद दोबारा कराएंगे।
जी।
जैसे मान लो आपकी किडनी आती है 16% काम कर रही है एग्जाम्पल, तो फिर 3 महीने बाद दिखेगा 16 की 25 हुई कि 16 की 12 रह गई।
जी। जी जी।
क्योंकि क्रिएटिनिन को बढ़ाने घटाने के चक्कर में मत पड़ो, वो क्रिएटिनिन बॉडी का वेस्ट है। क्रिएटिनिन में तो बड़ा धोखा है। क्रिएटिनिन में तो जब आपका 5 हुआ था ना और आप गलती से मॉडर्न पैथी में चले जाते, वो तो डायलिसिस कर देते आपका और आपको ट्रांसप्लांट के लिए मन बनवा देते आपका अभी तक।
लेकिन आप आयुर्वेद के संपर्क में थे तो बचे रहे। तो सबसे पहले आप डीटीपीए स्कैन करवाओ और फिर आप हमारे किसी बड़े हॉस्पिटल में आके एक बार मिल लो। तो दर्शकों, मैं आप सबको बोलना चाहूंगा, जितने भी किडनी फेल के पेशेंट हैं, जिनका क्रिएटिनिन बढ़ रहा है, तो एक टेस्ट जिसको पूरी दुनिया गोल्ड स्टैंडर्ड मानती है वो है डीटीपीए स्कैन। डीटीपीए स्कैन इसको बोलते हैं किडनी का टेस्ट या किडनी रीनोग्राम। उसमें हमें पता लगता है कि मेरी किडनी एक मिनट में कितने एमएल खून साफ कर रही है, यानी कि कितने परसेंट काम कर रही है। वो टेस्ट हम तीन महीने बाद दोबारा करवाएंगे, आपको दिखेगा मेरी किडनी कितनी इंप्रूव हुई है। तो दर्शकों, एक और कॉलर है हमारे साथ। जी नमस्कार।
जी नमस्कार सर, मैं राजेश बात कर रहा हूँ मुंबई बोरीवली से।
हाँ जी, हाँ जी, बताइए।
सर जी मेरे को डॉक्टर ने जो है वो किडनी फेल बताई है और मैं दो बार डायलिसिस करा चुका हूँ अपनी।
तो आपको बेटा हमारे बारे में कैसे पता चला?
आ, ये मेरे दोस्त ने बताया था आपके उसके बारे में, यूट्यूब पे उसने सर्च किया था तो उसने बताया था मुझे।
आपकी एज कितनी है, वजन कितना है और ब्लड ग्रुप क्या है?
मेरी पैंतालीस साल उम्र है और सत्तर किलो वजन है और blood group B positive.
वजन और ब्लड ग्रुप क्या आपका?
B positive.
Okay, तो किडनी कितने टाइम से खराब हो रही है आपकी?
Sir जी ये तो पता नहीं पता, अभी डॉक्टर ने कुछ समय पहले बोला और दो बार डायलिसिस करा चुका हूँ मैं अभी।
अभी आप एक काम करो, नीचे स्क्रीन पे नंबर चल रहा है, मेरे दो क्लिनिक है वहां पे, एक अंधेरी में और एक थाने में, थाने रेलवे स्टेशन के ऊपर ही है।
हाँ जी।
और वहां पे मेरे पास डे केयर फैसिलिटी है, वहां ये टब भी लगा हुआ है और पंचकर्मा भी है, ग्रेड सिस्टम भी है और पंचकर्मा भी है। उसकी मदद से हम वापस किडनी को रिजनरेट कर सकते हैं। लेकिन आप मदद करोगे, आप हेल्प करोगे, आप कहना मानोगे, आप बदलने को तैयार हो जाओगे तो सूरज डूबने के बाद खाना बंद करना होगा और कुछ टाइम के लिए दूध और दूध की बनी चीजें बंद करनी होगी। अगर कोई व्यक्ति दूध पीना चाहता है तो ध्यान से सुन लीजिए, देसी गाय का दूध अमृत है अगर पीते हो तो। उसी की दही खाओ, उसी का मक्खन लो, उसी की लस्सी पियो। लेकिन जर्सी गाय, एचएफ गाय, अमेरिकन गाय, ऑस्ट्रेलियन गाय का दूध बिल्कुल नहीं पीना, क्योंकि वो दूध भी किडनी फेल करता है। मैं दिखा देता हूं आपको और एक और रिपोर्ट भी दिखा देता हूं। ये देखो, आजकल दूध को गाढ़ा करने के लिए मेलामाइन मिलाया जाता है। Melamine in milk link to kidney disease in children. तो जो बच्चों को भी आप जबरदस्ती दूध पिला रहे हो, दूध की बनी चीजें खिला रहे हो, उनकी किडनियां फेल हो रही हैं। ये रिपोर्ट यही बता रही है आपको। और एक और बताना चाहूंगा आपको, हाँ, कोल्ड ड्रिंक पीने से भी किडनियां फेल हो रही हैं। तो आजकल के बच्चे कोल्ड ड्रिंक बहुत पी रहे हैं। कोल्ड ड्रिंक, जलजीरा, जो बाजार में जल, मैं घर का जलजीरा नहीं बोल रहा हूं, जो बना बनाया जलजीरा बाजार में आता है वो, और सोडा, ये तीनों भी किडनी फेल कर रहा है। दर्शकों ध्यान से सुन लीजिए, धरन कैसे चेक करते हैं, धरन को कैसे आप चेक करके अपने आप को ठीक कर सकते हैं। तो ध्यान से देख लीजिए, ये कंसेप्ट ऑफ नाभि, मैं रिपोर्ट भी दिखा देता हूं, रिसर्च पेपर भी, कि कंसेप्ट ऑफ नाभि एक पूरी रिसर्च है कि धरन पड़ना मतलब नाभि सरकना। हमारे किसी भी क्लिनिक पे चले जाओ, हमारे किसी भी हॉस्पिटल में चले जाओ और वहां पे धरन निकालना सीख लो बड़ी आसानी से। ये बाजू से टांगों को सीधी ऊपर उठा के या पेट पर कोई मिट्टी का या मटके से हम धरन निकालना सिखाते हैं, बड़ी आसानी से ठीक हो जाएगी। एक कॉलर है हमारे साथ जी, नमस्कार, सवाल पूछिए।
जी नमस्कार गुरुजी, मैं बिहार भागलपुर से बात कर रहा हूँ।
हाँ जी बताइए, कहां से?
बिहार भागलपुर से बात कर रहा हूँ सर।
हाँ जी बोलिए।
जी सर, मुझे काफ़ी टाइम से शुगर की दिक्कत थी, मैंने आपके भागलपुर वाली क्लिनिक से ट्रीटमेंट करवाया अपना।
ठीक है,
जी काफ़ी अच्छा रिजल्ट रहा, काफ़ी इम्प्रूवमेंट रहा। मेरे मेरी सारी जो एलोपैथिक दवाइयाँ हैं वो भी धीरे धीरे करके बंद हो रही हैं।
थोड़ा सा जोर से बोलोगे? हाँ जी बोलो बोलो।
जी मैंने आपको सर धन्यवाद देने के लिए कॉल किया है कि भागलपुर से मैं
तो धन्यवाद आपका भी है कि आपने हमें कॉल करके हमारा हौसला बढ़ाया।
जी भागलपुर क्लिनिक से आप।
हमारा भी किलो खून बढ़ जाता है आप जैसे फोन आ जाते हैं तो, क्योंकि ये लाइव प्रोग्राम है ना, तो लाइव प्रोग्राम में ज़्यादातर लोग अपनी कंप्लेंट को लेके फ़ोन करते हैं। धन्यवाद वाले सोचते हैं कि हम काय को फ़ोन करें, तो मैं सबको बोलना चाहूँगा धन्यवाद होना, एहसानमंद होना हमें आगे के नए रास्ते खोलता है। तो मैं पूरे भारत से एक अपील करूंगा, स्क्रीन पर नंबर चल रहा है, वहां पर से व्हाट्सएप नंबर ले लें। अगर आपको आज तक किसी भी तरीके से आयुर्वेद की वजह से, डीआईपी डाइट की वजह से, ग्रैड सिस्टम की वजह से, अर्थिंग की वजह से, या हमारे कोरोना में बताए गए थ्री स्टेप फ्लू डाइट की वजह से, हमारे किसी क्लिनिक की वजह से अगर आपको आज तक कोई फायदा हुआ है तो स्क्रीन के नंबर पे व्हाट्सएप नंबर लेकर अपनी एक छोटी सी वीडियो रिकॉर्ड कराएं, या हमारी किसी भी क्लिनिक, हमारे किसी भी हॉस्पिटल में जाकर अपनी एक वीडियो रिकॉर्ड कराएं, ताकि हम पूरे देश को दिखा सकें कि कैसे ayurveda, Naturopathy, डीआईपी डाइट या ग्रैड सिस्टम या हॉट वाटर टब इमर्शन या पंचकर्मा या ayurveda किसी भी तरीके से दुनिया ठीक हो रही है। और तो और हम गेहूं चावल खाने से मना करते हैं, क्योंकि गेहूं चावल शुगर को बढ़ाता है। हम बोलते हैं मिलेट्स खाओ, मोटे अनाज खाओ। चार साल हो गए, दूसरी बार ट्रांसप्लांट हुआ और वो भी फेल हो गया। तो कहने का मतलब किडनी दो बार फेल हो चुकी है, दोबारा फिर पैसे मांग रहे हैं अखबार में खबर छपवा के। तो मैं सभी दर्शकों से बोलना चाहूंगा, अगर आप सच में किसी किडनी की, लीवर के की मदद करना चाहते हो तो उनको आप पैसे मत दीजिए, आप उनका आयुर्वेद में इलाज करा दीजिए, नेचुरोपैथी में इलाज करा दीजिए, हमारे सेंटर में संपर्क करिए, हम उनकी मदद करेंगे। ये हमारा आपसे वादा है। जो गरीब है नहीं दे सकता। एक मैं और बोलना चाहूंगा, सारे भारत को बोलना चाहूंगा, आप सभी लोग कोई भी बीमार है तो भी, नहीं है तो भी हंड्रेड परसेंट आयुष कवर वाला हेल्थ इंश्योरेंस करा लीजिए। वो आपका आयुर्वेद में भी चलता है, एलोपैथी में भी चलता है। तो एक कॉलर है हमारे साथ जी, नमस्कार।
हेलो, लगता है संपर्क कट गया। धूम्रपान यानी कि सिगरेट पीने से, बीड़ी पीने से, तंबाकू खाने से भी किडनी फेल और कैंसर हो सकता है। तो अच्छी बात नहीं है। अगर आप किडनी फेल के, कैंसर के मरीज हो तो आज ही सिगरेट पीना छोड़ दीजिए। एक और मैं बोलना चाहूंगा, वेग धारण नहीं करने चाहिए। एक कॉलर है हमारे साथ। जी नमस्कार।
नमस्कार सर।
जी बताइए।
सर मुझको एलर्जी की प्रॉब्लम है, सर्दी से एलर्जी होती है।
ठीक है,
ये सर 20 साल हो गए हैं, करीब 20 साल पहले से ऐसी दिक्कत मुझको शुरू हुई कि सर्दी से है सर।
किस चीज से एलर्जी होती है आपको?
जब भी मौसम बदलता है नवंबर पे और मार्च के टाइम पे, तभी से शुरू हुआ तो शरीर गर्म हो जाता है और शरीर से गरम गरम, आंखों से गरम गरम निकलता है और ऐसा शुरू हुआ और पेट खराब।
हम्म, ठीक है। आपकी उम्र कितनी है, वजन कितना है, ब्लड ग्रुप क्या है और कौन से शहर से बोल रहे हो?
सर मैं कानपुर उत्तर प्रदेश से बोल रहा हूँ, उसके पास एक गांव है।
उम्र कितनी, वजन, उम्र कितनी है, वजन कितना है
उम्र 40 साल है, वजन है sixty seven,
और ब्लड ग्रुप क्या है?
blood group A B plus.
क्या काम करते हो आप?
काम सर अपना दुकान है।
ठीक है। आपको हमारे बारे में कैसे पता चला?
सर मैंने पहले आपकी दवा यूज की हुई है, जब मुझको ये आज से करीब 4-5 साल पहले
कितना टाइम पहले, किस तकलीफ के लिए मंगवाई थी तब?
यही एलर्जी थी मुझको। मैंने आपका प्रोग्राम बहुत दिनों से देख रहा हूँ, 4-5 साल से आपको फॉलो कर रहा हूँ।
तो उस 4-5 साल पहले हमारी दवा से कोई फायदा हुआ था?
जी फ़ायदा हुआ। मेरा जो पेट का दिक्कत थी, एलर्जी की वजह से पेट खराब रहता था, तो उसमें मैंने सबसे पहले दिव्य किट मंगाई, फिर एक मल्टी प्रॉब्लम पैक मंगाया, उसके बाद एलर्जी की 2 बार पैक मंगाया मैंने।
हम्म, तो उससे फायदा हुआ?
उससे फ़ायदा तो ये हुआ कि पेट साफ रहने लगा।
ठीक है,
और इधर मैं आप लोगों से जुड़ा हुआ हूँ तो डॉक्टर विश्वरूप सर से भी जुड़ा हुआ हूँ, तो डीआईपी डाइट का भी फॉलो कर रहा हूँ।
ठीक है।
लेकिन एलर्जी का जो है,
पहले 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 जो फायदा हुआ पहले उसका थैंक यू बोलो।
हाँ थैंक यू सर, मैं
पहले जो फायदे हुए उसका धन्यवाद दो ना, हमें भी खुशी मिलेगी।
जी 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 बहुत बहुत धन्यवाद आपकी।
फिर आपकी कंप्लेंट भी सुनूंगा मैं, क्योंकि सृष्टि में धन्यवाद तो देना बहुत जरूरी होता है, जिसकी वजह से फायदा होता है।
जी जरूर, आपकी दवा के वजह से मुझे बहुत आराम हुआ है।
ठीक है,
इतना ज़्यादा आराम हुआ है कि मैं जितने भी दोस्त हैं मेरे, मैंने कई लोगों को बोला है और कई लोगों ने आपकी कम संस्था से दवा मंगा के फ़ायदा लिया हुआ है।
ठीक है।
इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद सर।
ज्यादा चावल खाने से भी शुगर होती है, ध्यान से देख लीजिए। चावल भी शुगर का खतरा बढ़ाते हैं। प्रदूषण बढ़ रहा है, उसकी वजह से अस्थमा बढ़ रहा है, नींद कम आ रही है, लोगों को तकलीफ हो रही है। देख लीजिए, जैसे कम नींद आने से दमा का खतरा। तो इस तरह से इम्यूनिटी वीक है, हमारा लाइफस्टाइल ठीक नहीं है, जिसकी वजह से बीमारियां बढ़ रही हैं। तो दर्शकों मैं आपको बोलना चाहूंगा, कोई भी बड़ी बीमारी, अगर kidney fail, liver fail, cancer या ऐसी बीमारी कोई बड़ी है जिसमें डॉक्टर ने ट्रांसप्लांट बताया है, ऑपरेशन बताया है या कीमो या रेडियो बताया है, तो हमारे पूरे भारत में 14 सेंटर्स हैं, जिसमें 8 बड़े हॉस्पिटल हैं जहां भर्ती होने की सुविधा है। तो किडनी फेल, लीवर फेल भी हम वहां काम करते हैं। इसके अलावा 120 हमारे क्लिनिक्स हैं।
तो वहाँ जाके भी डॉक्टर से वन टू वन मिलके आप अपनी बीमारी के बारे में जान सकते हो। आपकी नाड़ी चेक होगी, आपकी जीभ चेक होगी, आपकी आँखें चेक होगी और आपकी नाभि चेक होगी, धरन चेक होगी। उसके बाद आपको ट्रीटमेंट और डाइट चार्ट बताया जाएगा। किडनी फेल, क्रिएटिनिन का बढ़ना, डायलिसिस करवाना और डॉक्टर का ट्रांसप्लांट बोलना पूरे घर को मजबूर कर देता है, पूरे घर को गरीब कर देता है। अगर आप या आपका कोई अपना किडनी की बीमारी से परेशान है तो आयुर्वेद में संपर्क करें।
पच्चीस साल से मैं दवाएँ ले रहा था, अस्थमा की, इनहेलर ले रहा था, स्टेरॉइड्स ले रहा था। मुझे पता लगा कि आयुर्वेद में इसका उपचार है, हिम्स में इसका उपचार होता है। मैं यहाँ पर आया और आज पाँच दिन के बाद अलग अलग थेरेपी के साथ मुझे इतना फ़र्क पड़ा है कि मैं इनहेलर लेना बंद हो गया है और मेरी दवाएँ भी बंद हो गई हैं।
मेरा वेट भी काफ़ी था, उस दिन चेक किया तो 95 था, मानोगे आज मुझे चौथा दिन है, लेकिन मैं इतना रिलैक्स फील कर रही हूँ कि ऐसे लगता है मैं बिल्कुल ठीक हूँ, दोनों घुटनों में आराम है। दूसरी और प्रशंसा की बात यह है कि मेरे को ऑस्ट्रेलिया में मेरे बेटा एक बीपी की गोली कभी-कभी देता था, लेकिन मैं यहाँ के बीपी की गोली तो भूल ही गई हूँ। और यहाँ के सारे कर्मचारी जो पंचकर्मा वाले हैं, बड़े कोऑपरेटिव हैं, सहयोगी हैं, सहानुभूतिप्रद हैं, बहुत अच्छा पंचकर्मा करते हैं, जिससे मुझे बहुत ही फ़र्क पड़ा है।
मेरा नाम रॉबिन सिंह है, मैं बिहार से आया हूँ। मेरा पहले चेन्नई वेलोर से चल रहा था किडनी का। मुझे दिसंबर महीना दो हज़ार तेईस में मालूम पड़ा कि मुझे किडनी का प्रॉब्लम हो गया है। तो मैं पहला टाइम ही जब जनवरी में गया था दिखाने के लिए तो डॉक्टर ने मुझे बोल दिया ट्रांसप्लांट या डायलिसिस। डायलिसिस हर हफ्ता करना पड़ेगा और किडनी ट्रांसप्लांट जितना जल्दी आप करवा सकते हैं। तो हम नहीं कराए, हम तीन महीना का दवाई लेके घर चले गए और जब वापस घर से आए तो भी क्रिएटिनिन मेरा उतना ही था, बढ़ा नहीं, नहीं कमा। तो हमको हिम्स के बारे में मालूम पड़ा, जो अपने भाई और जीजा के साथ में हम यहाँ पे चले आए। और हिम्स का जो यहाँ पे उपचार है, पंचकर्मा है, थेरेपी, जितना भी उपचार है और जितने भी स्टाफ हैं सब बहुत अच्छे हैं। और अपने आप को मैं अंदर से पहले से बहुत अच्छा महसूस कर रहा हूँ और हंड्रेड परसेंट श्योर है कि मैं यहाँ पे ठीक ही हो जाऊँगा।
मेरे को आगे बारह तेरह साल हो गया ये शुगर का बीमारी है। मैं हमेशा पहले गोली खाता था, गोली देके डॉक्टर गोली के साथ साथ अभी इस इंसुलिन भी देने लगा। मैं सुबह तीस पैंतीस यूनिट लेता था इंसुलिन और शाम को लेता था पच्चीस यूनिट। मैं यहाँ आया, मेरे गांव का कुछ आदमी यहाँ से ट्रीटमेंट करके गया, उनको काफ़ी फ़ायदा मिला है, तो उनके पास सुन के मैं यहाँ आया हूँ। यहाँ आने के बाद मेरे को अभी सात दिन हो गया, मैं सात दिन से मेरे तो इंसुलिन छूट गया और काफ़ी फ़ायदा हुआ है।
हमारी हॉस्पिटल की शाखाएँ पूरे भारत में फैली हैं। चंडीगढ़ में डेरा बस्सी, लखनऊ, दिल्ली एनसीआर, मेरठ, नवी मुंबई, गुरुग्राम, अमृतसर, जयपुर, जोधपुर, चंडीगढ़, लुधियाना, संगरूर, गोवा, अंबाला, सोनीपत, सीकर, जोतवाड़ा, उदयपुर, कोटा, अजमेर, कानपुर, दिल्ली में हमारे तेरह से अधिक डे केयर क्लिनिक व हॉस्पिटल हैं। हमारे यहाँ पर सभी प्रकार के हेल्थ इंश्योरेंस चलते हैं। पूरे भारत में 40 से अधिक अस्पताल और 100 से अधिक क्लिनिक हैं। अधिक जानकारी के लिए इस नंबर पर संपर्क करें।